Ankita ने एक कैनवस किया, देखिए मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। ये देखिए, ये कैनवस अंकिता ने यहाँ पे यूज़ किया, ब्रश पेन ये यूज़ किया। ये उसने अमेज़न से ऑर्डर किया था। वो मतलब करती ही रहती है ऐसी चीज़ में, तो उसको कलर में बहुत इंटरेस्ट है, तो इस कलर से इसने यहाँ पे अप्लाई किया। मैं इसलिए आप लोगों को बता रही हूँ क्योंकि मैंने भी कभी अप्लाई नहीं किया था ये कैनवस में ब्रश पेन, तो उसने यूज़ किया देखिए। और यहाँ पे ये जो ये देख रहे हैं ना ग्लेजिंग, ये ग्लिटर पेन यूज़ किया इसमें। Hello friends, welcome back to my channel Debika and Barbie vlog. आज है ट्यूसडे। आज मैं मिलवाऊंगी मेरा एक बहुत ही स्पेशल फ्रेंड वीवी ग्रेस। वो मेरा बहुत बहुत फेवरेट है, सभी फेवरेट है, बट वो ना वो तो मुझसे मतलब हर बात शेयर करती है। मतलब मैं भी उससे बहुत दिन मतलब ना मिलूँ या उसका क्लास कभी एब्सेंट हो ना, तो मैं भी मतलब एक्साइटेड होती हूँ कब उससे मिलूँगी, कब उसके बाद सब सुनूंगी मैं। वो सब मुझे शेयर करते हैं, मैं भी उससे शेयर करती हूँ। मतलब हम स्टूडेंट्स कम फ्रेंड भी है। हाँ, तो मतलब वो उसका वो 12 पास कर लिया, अभी वो कोर्स कर रही है फोटोग्राफी का, तो उससे मिलवाऊंगी। तो बहुत ही अच्छा लगा उससे बात करके। और जो मेरे चैनल पर न्यू है, प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और जो मेरा वीडियो देखते हैं प्लीज़ लास्ट तक ये वीडियो देखिए, आप लोगों को बहुत बहुत अच्छा लगेगा। आज ट्यूसडे है, आज मिलवाऊंगी वीवी से, उसके बाद अंकिता से भी मिलेंगे। अंकिता भी बहुत बहुत स्मार्ट है, मेरा बहुत सारा स्टूडेंट ही स्मार्ट है, तो अंकिता से मिलके भी आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। क्योंकि एक ट्विस्ट है, अंकिता एक पियानो स्टूडेंट भी है, वो पियानो प्ले करके आप लोगों को सुनाएंगी। बहुत बहुत अच्छी है पियानो में भी, art में भी। और उसके बाद सोनाक्षी आर्ट ग्रुप जो है उस पर भी मिलाऊंगी, बट I think सबका एक साथ इस वीडियो में नहीं होगा, मतलब अपलोड नहीं होगा, वन बाय वन अपलोड करूँगी। देखते हैं कैसे अपलोड करते हो, इसी वीडियो में होगा या वन बाय वन अपलोड करेगा, मेरा हस्बैंड जानता है <laughs> क्योंकि वही एडिटिंग करता है। तो चलिए, पहला वीडियो तो बीबी का ही होगा क्योंकि मैं अभी बीबी के घर में ही जा रही हूँ। तो चलिए चलते हैं। मैं रेडी भी हूँ, रेडी हो गई हूँ, पसीना पसीना हो रही हूँ, एसी ऑन नहीं किया आया, मैं अभी निकलने वाली हूँ ना, इसलिए चलिए चलते हैं। ये मैं आई हूँ St. John School. मैंने आप लोगों को ना गलती से गलत बता दिया था, फर्स्ट बीबी के यहाँ पे जाऊँगी नहीं, फर्स्ट अंकिता से मिलवाऊंगी। अंकिता बहुत अच्छा पियानो भी बजाता है, ड्राइंग तो अच्छा करता ही है, उससे मिलवाऊंगी, फिर बीबी से बात करेंगे। ये देखिए, ये है St. John School, यहाँ पे ही अंकिता रहती है। ये अंकिता मतलब St. John School के क्वार्टर में रहती है। उनका अंकिता के फादर भी प्रोफेसर है, मम्मी भी कॉलेज में ही करती है। तो चलिए चलते हैं, मिलते हैं अंकिता से। बहुत अच्छा लगेगा आप लोगों को अंकिता से मिल के। 2016 से मैं उसको क्लास करा रही हूँ, मीन्स 2016 से मैं यहाँ पे आ रही हूँ।
बहुत अच्छा लगता है उसको क्लास करा के। रुकिए, फ़ोन आया मेरा एक बार, बीबी कॉल किया, वेट। हेलो, हाँ हाँ हाँ, आऊँगी आऊँगी, मैं अभी सेंट जॉन में। बीबी एक्साइटेड है मैं कब आऊँगी। वो हमेशा बहुत मतलब मेरा आने का वेट करती है, बात भी करती है, art भी करती है। देखिए जगह इतना अच्छा है, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये जगह। देखिए ऐसा जगह मुझे बहुत पसंद है, बड़ा बड़ा पेड़। ये St. John School college एक साथ है, उस तरफ कॉलेज है। रास्ता देखिए अच्छा है ना जगह बहुत। ये उसका क्वार्टर है अंकिता का। चलिए चलते हैं, अभी मैं आ गई हूँ अभी अंकिता के घर। ये है अंकिता। अंकिता हाय। देख सकते हैं अंकिता क्या कर रही है। देखिए अंकिता कर रही है वॉल पेंटिंग। मैं दिखाती हूँ आप लोगों को, देखिए अभी आप लोग अच्छे से देख पाएंगे। ये देखिए वॉल पेंटिंग बना रही है। मैं अंकिता आज स्टार्ट किया, पहले भी मेरा दो स्टूडेंट घर पे, वो लोग घर 2-3 स्टूडेंट्स ही बना चुका है। मैं दिखाऊंगी उन लोगों का वॉल पेंटिंग भी। अभी थोड़ा अंकिता से बात कर लेते हैं। अंकिता, तुम ये क्या बना रहे हो बताओ?
मैं एक्चुअली कीबोर्ड के नोट्स बना रही हूँ। मैं कीबोर्ड स्टूडेंट हूँ, तो मैं इसके लिए मतलब बहुत इंटरेस्टेड हूँ इस art में।
और कौन से क्लास में हो
मैं अभी क्लास 9 में हूँ और एवरेज स्टूडेंट हूँ।
और कौन से क्लास से art सीख रहे हो?
शायद 1 या 2 से, मुझे ठीक याद नहीं है।
मीन्स 2016 से, मैंने आप लोगों को बताया था 2016 से वो art क्लास ले रही है। उसका जो art है मैं वो भी दिखाऊंगी, बहुत अच्छा ड्राइंग करती है। आप लोग मेरे पेज में भी देख सकते हैं। मैंने लास्ट वीक ही अपलोड किया art बाय अंकिता शाह करके। आप लोग गूगल में टाइप करके मेरे पेज को फॉलो कर सकते हैं, Debika Art Centre, तो वहाँ पे जाके आप लोग देख सकते हैं। ये अंकिता, अभी तुम ये मतलब कब तक फिनिश करने वाले हो?
क्योंकि मुझे ये art बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए शायद 2-3 दिन में मैं ख़त्म करने की कोशिश करूँगी।
अच्छा अच्छा, बहुत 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 अच्छा है। तो अभी तुम्हारा ड्राइंग दिखाओ, फिर हम लोग कीबोर्ड भी सुनेंगे। मैंने आप लोगों को बताया था ना अंकिता कीबोर्ड सीखती है, वो बहुत अच्छा स्टूडेंट है। अंकिता कीबोर्ड बजाती है। तो ये यहाँ पे कीबोर्ड रखा हुआ है उसका, तो इसलिए इसके ऊपर ठीक ये म्यूजिक नोट्स बना रही है, ये सिंबल। तो बहुत अच्छा लुक्स आएगा जब ये कंप्लीट हो जाएगा। बाद में मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कंप्लीट हो जाने पर। तो अभी अंकिता आओ एक बार तुम्हारा ड्राइंग दिखाओ जो तुमने बनाया।
अब ये देखिए उसने बनाया कितना सारा कैनवस। कैनवस करने में बहुत बहुत इंटरेस्टेड है और उसका एक कॉपी भी है, दिखाती हूँ आप लोगों को। वहाँ पे तो इतना सारा उसने ये कार्टून बना के रखी है, बहुत सारा, वो बहुत इंटरेस्टेड है। ये देखिए, पहले कैनवस देख लीजिए, वन बाय वन दिखाओ। Night scenery and sunset scenery, and ये भी बनाया उसने। एंड नेक्स्ट ये उसने लास्ट वीक मुझे, मैंने उसको मदर्स डे का ड्राइंग दिया था होमवर्क में, थोड़ा ही कंप्लीट किया था ड्राइंग पार्ट, कलरिंग पार्ट उसने खुद किया घर पे। मैंने बोला था व्हाट्सएप में सेंड करो, तो उसने व्हाट्सएप पे सेंड किया और ये भी किया साथ में। देखिए ये उसने ऑनलाइन से ऑर्डर किया ये कैनवस सब है ना। और ये भी किया उसने, बहुत अच्छा लगा ये नाइट सीनरी। और मदर्स डे का ड्राइंग पहले दिखाओ, ये उसने पोस्ट किया था मदर्स डे के दिन, मैसेज भी लिखा, देखिए ना ब्यूटीफुल सा मैसेज है, बहुत अच्छी है वो, देखिए। और दिखाओ। ये किसको बनाया, मुझे तो नाम नहीं पता।
ये एक एनिमे कैरेक्टर है आन्या, स्पाई एक्स फैमिली, आप वो सब यूट्यूब में देख सकते हो। और ये मेरा एक सबसे फेवरेट कैरेक्टर है, मुझे वो बहुत क्यूट लगती है।
<laughs> अच्छा, और भी दिखाओ और नाम बताते जाओ।
ये कैरेक्टर है कौन से एनिमे का मैं भूल गई, इसका नाम मैं भूल गई, पर
अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है,
ये कैरेक्टर है नारुतो का, इसका नाम है सकुरा। और ये मेरा रोल मॉडल है क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग है और पावरफुल भी है।
तुम्हारी तरह।
<laughs> और इसे तो बताने का ज़रूरत ही नहीं है, पोकेमॉन ऐश और सेरेना माय.
बट मुझे नहीं पता था। <laughs>
और ये दोनों है एक सीनरी।
ये मेरा फेवरेट है, ये बहुत अच्छा लगा। ये स्काई का कलर, I hope आप लोगों को भी बहुत पसंद आया होगा। देखिए स्काई का जो फिनिशिंग पार्ट है बहुत अच्छा लगा। और ये भी नाइट सीनरी भी बहुत अच्छा है।
और
और ये
ये सिनेमन रोल है, ये एक एनिमे इटसेल्फ है, तो ये बहुत क्यूट कैरेक्टर है।
अंकिता ने एक कैनवस किया, देखिए मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। ये देखिए, ये कैनवस अंकिता ने यहाँ पे यूज़ किया, ब्रश पेन ये यूज़ किया। ये उसने अमेज़न से ऑर्डर किया था। वो मतलब करती ही रहती है ऐसी चीज़ में, तो उसको कलर में बहुत इंटरेस्ट है, तो इस कलर से इसने यहाँ पे अप्लाई किया। मैं इसीलिए आप लोगों को बता रही हूँ क्योंकि मैंने भी कभी अप्लाई नहीं किया था ये कैनवस में ब्रश पेन, तो उसने यूज़ किया देखिए। और यहाँ पे ये जो ये देख रहे हैं ना ग्लेजिंग, ये ग्लिटर पेन यूज़ किया इसमें और न्यू क्रिएट किया। तो मैं अभी अलग स्टूडेंट्स को भी ऐसा बोलूँगी तुम लोग कैनवस में यूज़ कर सकते हो।
<clears throat> ब्रश पेंट यूज़ कर सकते हो। तो बहुत ही अच्छा है, देखिए अच्छा क्रिएट किया। अभी तक तो हम लोग क्या क्या कलर यूज़ करते थे कैनवास में? फैब्रिक कलर एंड एक्रेलिक, दिखाओ एक्रेलिक बॉक्स, ये एक्रेलिक कलर यही यूज़ करते थे। अभी तो आप लोग ऐसा कलर भी यूज़ कर सकते हैं कैनवास में। और ये भी कब कब ऑर्डर किया ये तुमने?
ये एक्चुअली मैंने शॉपिंग मॉल से ख़रीदा है और 1 मंथ अगो।
अच्छा, वन मंथ पहले ही उसने ख़रीदा है। और उसका और एक बहुत मतलब एक शौक है, वो दिखाती हूँ, वो आप लोगों से शेयर करना चाहती हूँ। देखिए मुझे वो every class, not every month में एक एक बार तो दिखाती ही है उसका डायरी का कलेक्शन। देखिए डायरी का कलेक्शन देखिए कितना सारा, ये देखिए। <laughs> वो ऑनलाइन में ऑर्डर करती ही रहती है। देखिए डायरी, उसका ये क्यूट सा डायरी है। देखिए ये खोल के दिखाओ ना। वाह,
ये मतलब स्क्विशी है और ये मतलब एंटी स्ट्रेस रिलीवर है, तो इसलिए मैंने ऐसे ही खरीद लिया। और इसके अंदर के पेजेस भी मतलब बहुत एस्थेटिक है, तो जर्नलिंग के लिए मुझे अच्छा लगा। पर मैंने एक भी पेज यूज़ नहीं किया, बहुत ज़्यादा ही क्यूट है।
<laughs> मतलब इतना क्यूट है ये डायरी, इसलिए उसने अभी तक यूज ही नहीं किया।
हाँ।
<laughs> और भी दिखाओ।
मेरे पास ये एक डायरी है, ये मतलब एक सेट में आया था, बाकी सब चीज़ें कहाँ कहाँ गया है मुझे तो बिल्कुल भी नहीं पता। तो हाँ, मैंने इसे थोड़ा खुद भी डेकोरेट किया है।
देखिए उसने खुद भी डेकोरेट किया।
कुछ मेरे फ्रेंड ने रिमेम्बरेंस भी लिख दिया था
अच्छा, ये बहुत अच्छा बात है। मैं भी लिखती थी, बट मैंने मेरा डायरी कहाँ छोड़ा मुझे भी याद नहीं है, मैंने कहाँ रखा। ओ याद आ गया, मेरा एक फ्रेंड के घर में है, लेके आऊँगी।
और मैंने थोड़ा सा जर्नलिंग भी किया है।
वाह, हैंडराइटिंग भी बहुत अच्छा है तुम्हारा, बिना कैलीग्राफी क्लास लिए। वाह, कैमरा, ओ मैंने तो ये रियल सोचा था। वाह,
और मैंने
3D looks आ रहा है। और वहाँ पे वो सब डायरी
और
देखना चाहते हैं सभी।
तो ये मैं एक्चुअली एक फ्रेंड ने गिफ्ट किया था, इसे भी मैंने यूज़ नहीं किया, बहुत ज़्यादा क्यूट है।
वाह, हाँ वो यूज ही नहीं करती है ऐसा, मतलब कलेक्शन जैसा मैं इयररिंग्स का कलेक्शन रखती हूँ, यूज़ करूँ या ना करूँ, जैसे इयररिंग्स का कलेक्शन वैसा अंकिता डायरी देखिए। वाह
और ये दोनों मैंने एक मतलब कंपटीशन में जीता था, दोनों ही ऐसे कॉम्पिटिशन्स थे।
वाह, मतलब ये कलर जो है वाटर कलर देखिए, तुम भी कर सकते हो घर पे ना ऐसा। वाह
और ये मेरी मम्मी ने गिफ्ट दिया था ऐसे ही।
वाह,
ये मेरा एक लॉक डायरी है, सीक्रेट है, मैं कोड नहीं बोलूँगी।
अच्छा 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 अच्छा, देखिए ये भी बहुत प्यारा है,
और ये भी एक डायरी है, इसे भी मैंने 2 पेज ही यूज़ किया, उससे ज़्यादा यूज़ नहीं किया।
यूनिकॉर्न।
ये भी एक डायरी है, मेरे एक टीचर ने गिफ्ट दिया था।
वाह, तुम्हें यूनिकॉर्न बहुत पसंद है, राइट?
हाँ,
हाँ, इसलिए। और वो फ्यूचर में क्या बनना चाहते हो बोलो?
अभी तक तो मैंने सोचा नहीं, पर हाँ मुझे एस्ट्रोनॉट में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, तो शायद कभी स्पेस साइंटिस्ट।
हाँ, श्योर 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 बन पाओगे, मैं गॉड से प्रे करूँगी।
और ये एक बेसिक डायरी है।
ये भी यूज़ नहीं किया, वही यूज़ ही नहीं करती है, कलेक्शन <laughs> रखती है।
नहीं,
और ना अंकिता भी मेरा बहुत ही अच्छा, मतलब मेरा फेवरेट स्टूडेंट है। और एक रीज़न भी है क्योंकि वो असमीस है और मैं असम से हूँ, तो मुझे असमीस में बात करना बहुत बहुत पसंद है। असमीस लोग भी पसंद है। मतलब यहाँ पे जो dimapur में मेरा अंकिता असमीस स्टूडेंट है, ज्योतिष्मान से मिलवाया था, ज्योतिष्मान भी असमीस है, तो जब भी चांस मिलता है उन लोगों से मैं असमीस से बात करती हूँ। है ना है अंकिता? <laughs> मुझे बहुत पसंद है असमीस लोग। तो देखते हैं दूसरा भी ड्राइंग। तुम्हारा जो वो art बुक है दिखाओ। वो लास्ट ईयर एक कंपटीशन भी जीती थी, वो आप लोगों को बताएगी, वो खुद बताएगी आप लोगों को। लास्ट ईयर जो तुमने एक ऐसे कंपटीशन जीता था ना, उसके बारे में कुछ बताओ।
ऐसे कंपटीशन वो एक्चुअली एक डिस्ट्रिक्ट लेवल ऐसे कंपटीशन था और उसका टॉपिक था से नो टू टोबैको। हमें उसके मतलब इम्पैक्ट के बारे में लिखना पड़ा था। तो वो मतलब स्कूल की तरफ से ही उन्होंने मतलब सबमिट कर दिया था बेस्ट 2 आउट ऑफ मतलब इंटायर क्लास के। तो उसमें मैं लकीली जीत गया, मुझे बहुत अच्छा लगा था।
और तुम्हारा स्कूल का नाम
Saint John higher secondary residential school, मैं यहाँ पर बचपन से पढ़ती हूँ और मुझे यहाँ पर बहुत अच्छा लगता है।
और तुम्हें art क्लास लेना कैसा पसंद है? <laughs>
बहुत अच्छा लगता है art क्लास लेना। कभी कभी लगता है पढ़ाई से भी ज़्यादा पसंद है।
<laughs> ऐसा मत बोलो। अच्छा ठीक है, अभी art दिखाओ तुम्हें। ये देखिए, ये बहुत बहुत इंटरेस्टेड है ये ऐसा ड्राइंग करने में, ऐसे टाइप का। वो सभी सब करते हैं, सीनरी भी करती है वो, मतलब ये ज़्यादा पसंद है। और भी दिखाओ। देखिए ये सब उसने विंटर वेकेशन में किया। मैं जब आई क्लास ज्वाइन किया this year, तो सब ड्राइंग मुझे एक साथ दिखाई थी वो। वाह, ज़्यादातर तुमने कौन सा कलर यूज़ किया इसमें?
ये एनिमे art के लिए सबसे बेस्ट मैंने सिर्फ मतलब पेंसिल कलर यूज़ किया है। बाद में मैंने थोड़ा थोड़ा मार्कर भी यूज़ किया जो हाँ ब्रश।
Brush pen. वाह, इसका कलर थोड़ा इस पेज में लगा, कोई बात नहीं, बट अच्छा है, ये ड्राइंग बहुत अच्छा था।
काश मेरा ऐसा कलर का हेयर होता। नेक्स्ट बात दिखाई ही जा रही है, वो दिखाई ही जा रही है। देखिए ये वाटर कलर से किया था, ये फर्स्ट टाइम किया था ना water colour, yes first time इसी में किया था। ये ब्रश पेन से किया था उसने ऑनलाइन से ऑर्डर किया था, फिर फर्स्ट वो यूज़ किया था इसमें। हाँ ये दिखाओ टर्न करके, traditional Naga girl anime face, but ये एक art कंपटीशन था इसलिए करवाई थी, बट उसने पार्टिसिपेट नहीं किया था, उसको किसी ज़रूरी काम से आसाम जाना पड़ा था इसलिए। ये भी किया। ये देखिए कितना फिनिशिंग है, ड्राइंग एंड कलरिंग बोथ। ये भी बहुत क्यूट फेस है उसकी तरह ही। <laughs> उसने एक 2016 या 17 में एक टी शर्ट पेंटिंग किया था, मैंने क्लास में ही करवाया था। वो टी शर्ट वो उसको इतना मतलब इतने अच्छे लगने लगी ना, वो अभी भी पहनती है, है ना अंकिता? अभी भी पहनते हो ना? <laughs> ये होली में किया था उसने, होली। ये वाटर कलर से थोड़ा बैक साइड का कलर आ गया, कोई बात नहीं। ये किससे किया था तुमने? ये तो घर पे ही किया था इसलिए मैं पूछ रही हूँ। यस, फैब्रिक भी यूज़ किया ना? अच्छा ठीक है। अभी अंकिता जो मैंने पहले ही बताया था स्टार्टिंग में, सुनाएगी आप लोगों को कीबोर्ड बजा के। वो बहुत अच्छा स्टूडेंट है कीबोर्ड का, तो चलिए सुनते हैं। वो वॉल पेंटिंग कर रही थी इसलिए कलर वगैरह यहाँ पे रखा हुआ था, वो थोड़ा सेटअप अभी कर लेगी। मुझे भी बहुत पसंद है कीबोर्ड। बार्बी को भी क्लास मतलब मैं कराना चाहती थी बट बहुत दूर है वो। <clears throat> हम लोग घर पे नहीं रहते हैं तो कौन कैसे पॉसिबल नहीं है इसलिए। उसने कुछ दिन पहले एक प्रोग्राम भी अंकिता ने एक मतलब स्कूल में ही एक प्रोग्राम हुआ था, उसमें भी बहुत अच्छा बजाया था, तो उसने पोस्ट किया, मैंने वो पोस्ट मैंने फेसबुक में भी शेयर किया। बहुत अच्छा बजाती है, आप लोग सुनिए। मैं माइक यहाँ पर।
वाह, बहुत अच्छा। मैं अकेले ही हूँ, अकेले ही क्लैप बजाना होगा। Very good, very very good Ankita, proud of you. अच्छा तो ठीक है, आ जाओ अभी। अंकिता ने जो art दिखाया अभी आप लोगों को, तो ये तो this year का ही था, because अभी तो मई मंथ चल रहा है, तो ये जो 4 जनवरी में तो मैंने क्लास नहीं लिया था उसका, तो ये ओनली 3-4 मंथ्स का ही ड्राइंग है। पहले जो किया था वो यहाँ पे नहीं है, वो मैंने आप लोगों को नहीं दिखाया। पहले का ड्राइंग मैं बाद में दिखाऊंगी आप लोगों को। तो आप लोगों को अंकिता का जो परफॉर्मेंस था पियानो का एंड ड्राइंग कैसा लगा, प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत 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 thank you so much. और प्लीज़ वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा। और मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीवी से। और पहले अंकिता को बाय बाय तो कीजिए, <laughs> बाद में अंकिता का और भी ड्राइंग देखेंगे, और ये वॉल पेंटिंग कंप्लीट होने के बाद भी मैं दिखाऊंगी आप लोगों को, ठीक है। तो चलिए चलते हैं अभी बीबी से मिलते हैं। Bye bye.